Hello everyone, welcome to Prakriti classes. I hope you all are doing well. तो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम आपके hindi के PYQ सॉल्व करेंगे, जो कि आपका पेपर हुआ था cgtet 2017 में। ये जो PYQs होंगे ये आपके प्राइमरी लेवल के PYQs होंगे, जो कि आपका होता है पेपर 1 1 to 5 के लिए। तो चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने 2022, 2019 इन सभी के भी PYQ सॉल्व किए, तो जिन्होंने भी वो सभी क्लासेस नहीं देखी वो जाकर ज़रूर देखिए, क्योंकि PYQs आपके लिए देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि आपके cgtet में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए आज के इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं, तो जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए ताकि सभी को ये सभी क्लासेस मिल सके। तो चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, निम्नांकित शब्द समूह देशज है। इसमें से आपको देशज शब्द कौन सा है यह आपको बताना है। चिड़िया, घरौंदा, जूता, जातू, कमीना, सूद, औरत, किताब, बाकी या फिर फुनगी, पगड़ी या पलंग। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 ही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो चिड़िया, घरौंदा और जूता है यही आपके देशज शब्द हो जाएंगे। देशज का जो अर्थ होता है वो देश में ही जन्मा होता है, यही इसका अर्थ होता है। जिस जो आपके क्षेत्रीय भाषाएं जो होती हैं उसके लिए जो उपयोग की जाती है वही आपका देशज शब्द कहलाता है, और ये आपके देश में ही इसका जो जन्म होता है वो होता है। तो यही आंसर इसमें हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं वनगमन समास कौन सा है। द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास या फिर अव्ययी भाव समास। तो सबसे पहले आपको जब भी समास से क्वेश्चन पूछा जाए तो आप सबसे पहले उसे विग्रह करके देखेंगे। जो आपका वनगमन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास के अंतर्गत, क्योंकि जो तत्पुरुष समास होता है इसमें जो होता है वो दूसरा पद इसमें प्रधान होता है, और जो आपका पहला पद होता है उसमें किसी एक कारक की विभक्ति का लोप होता है, इसीलिए जो आपका वनगमन हो जाएगा वो आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें दिया गया है, प्रारंभिक स्तर पर पढ़ना सिखाने में भाषा शिक्षक के लिए क्या आवश्यक है। पढ़ने के दौरान सही उच्चारण के लिए बच्चों को न टोका जाए, बच्चे द्वारा अनुमानित पठन को प्रोत्साहित किया जाए, पठन में कमज़ोर विद्यार्थियों को उनके द्वारा चिन्हांकित न किया जाए या फिर विद्यार्थियों को सुलेख के लिए दबाव दिया जाए। तो जो प्रारंभिक स्तर पर पढ़ना सिखाने में भाषा शिक्षक के लिए जो आवश्यक है वो आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बच्चे द्वारा अनुमानित जो पठन है उसे आपको प्रोत्साहित करना चाहिए। तो यही आंसर इसमें हमारा सही हो जाएगा। बच्चों को न टोका जाए, ये इसमें गलत हो जाए, क्योंकि बच्चों को टोकना चाहिए तभी बच्चे सही से सीख सकते हैं।
तो ऑप्शन नंबर बी ही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, प्रतिकूल कार्य करने के लिए उचित मुहावरा क्या होगा? उल्टी गंगा बहाना, उठा ना रखना, उन्नीस बीस होना या फिर एक आंख से देखना। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा, जो प्रतिकूल कार्य करने के लिए उचित मुहावरा होगा वो होगा उल्टी गंगा बहना। ऑप्शन नंबर ए ही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, यही इसका अर्थ हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, इसमें नीचे लिखे शब्द समूहों में जो भिन्न है उसे आपको बताना है। आदमी, समाज, लड़की या सेना, टोली, दल, बाजार, नगर, गुच्छा, ढेर, श्रृंखला या झुंड, या फिर परिवार, संघ, बालक या कक्षा। तो जो इसमें भिन्न है उसे आपको बताना है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसमें परिवार, संघ, बालक और कक्षा, इसमें चारों जो ऑप्शंस दिए गए हैं वो इसमें भिन्न है, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं जो आदमी, समाज, लड़की, सेना है वो इसमें एक समाज को दर्शा रहा है। इसमें भी आप देख सकते हैं टोली, दल, बाजार, नगर, इसमें भी एक दल को इसमें दर्शाया जा रहा है और गुच्छा, ढेर, श्रृंखला, झुंड, इसमें भी एक झुंड को दर्शाया जा रहा है। लेकिन जो परिवार हो गया ये इसमें अलग शब्द है, संघ भी अलग शब्द है, बालक भी अलग शब्द है और कक्षा भी इसमें अलग शब्द है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी ही इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट आपका है वाक्य के गुण की श्रेणी में नहीं है, आकांक्षा, योग्यता, सन्निधि या आसक्ति या फिर उद्देश्य। तो वाक्य के गुण की श्रेणी में कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो वाक्य के गुण की श्रेणी में नहीं आती है वो है आपका उद्देश्य। ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। और जो वाक्य के गुण होते हैं वो होते हैं मुख्यतः छः। टोटल आपके छः प्रकार के गुण पाए जाते हैं, जिसमें से आपका हो जाएगा योग्यता, फिर आपका आ जाएगा आकांक्षा, आसक्ति और जो आपका है पदक्रम आ जाएगा, और इसके साथ ही साथ आपका अन्वय और आपका आ जाएगा सार्थकता। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें याद रखेंगे। इसी प्रकार से आपके छह प्रकार के वाक्य के गुण होते हैं और जो आपका उद्देश्य होता है वो इसमें नहीं आएगा, तो यही आंसर इसमें आपका सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका शब्द रचना विधि के आधार पर चार विधियां हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, विकारी, अविकारी, यौगिक या मिश्रित, तत्सम, तद्भव, उपसर्ग प्रत्यय या फिर उपसर्ग प्रत्यय, संधि या समास। तो जो आपके शब्द रचना विधि के आधार पर चार जो विधियां होती हैं उसे आपको बताना है। इसमें जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। ये आपके शब्द रचना विधि के आधार पर चार विधियां होती है, तो ऑप्शन नंबर ए इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका शब्दों के अक्षरों का हेर फेर क्या कहलाता है, वर्ण विपर्यय, तद्भव, शब्द शोधन या फिर विकृति। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जो शब्दों के अक्षरों का हेर फेर होता है वो आपका कहलाता है वर्ण विपर्यय। ऑप्शन नंबर ए इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आपका वर्ण विपर्यय होता है उसमें आपके जो शब्द होते हैं उसमें अक्षरों का हेर फेर उसमें किया जाता है, जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर उसे ग्रहण कर लेना ही आपका वर्ण विपर्यय कहलाता है।
तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका इसमें सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, नीरव शब्द का संधि विग्रह क्या है? निधन रव, निधन रव या फिर निधन रव या फिर निधन रव। तो आपको नीरव शब्द का संधि विग्रह बताना है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा निधन रव, और ये आपका हो जाएगा एक प्रकार का विसर्ग संधि। तो ये भी आप इसमें याद रखेंगे। तो आपके एग्जाम में इसी प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं द्विगु समास का उदाहरण नहीं है, अठन्नी, द्विरथ, सतसैया, सप्ताह। इसमें जो आपका सही आंसर हो जाएगा जो द्विगु समास का उदाहरण नहीं है, नहीं है इसमें आपका हो जाएगा, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा द्विरद। द्विरद आपके द्विगु समास के अंतर्गत नहीं आएगा, जबकि आपका अठन्नी, सतसई, सप्ताह, इसमें जो अंकों से जिसे जाना जाता है वो आपका द्विगु समास कहलाता है। और जो आपका द्विरद है ये आपका आ जाएगा बहुव्रीहि समास के अंतर्गत। जो आपका बहुव्रीहि समास है ये इसके अंतर्गत आ जाएगा, जिसका अर्थ होता है, का जो अर्थ होता है वो होता है दो दांत हैं जिसके मतलब कि हाथी। तो ये आपका बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आएगा और बाकी अठन्नी, सतसई और सप्ताह आपके द्विगु समास के अंतर्गत आएंगे। तो ये ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका पढ़ते हुए अर्थ समझने की प्रक्रिया का क्रम है। शब्दों से प्राप्त संकेत, पाठक का पूर्व अनुभव, पाठक का भाषा ज्ञान व सामूहिक समझ या फिर पाठ्य का संदर्भ या फिर अन्य मदद। इसमें से आपको सही क्रम बताना है। तो इसमें सबसे पहले आपका आएगा पाठक का भाषा ज्ञान व सामूहिक समझ, सबसे पहले आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फिर आपका आएगा शब्दों से प्राप्त संकेत, इसके बाद आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फिर इसके बाद आपका आएगा पाठक का पूर्व अनुभव, फिर लास्ट में आपका आएगा पाठक का संदर्भ या फिर अन्य मदद। तो आपका बी फिर आएगा डी। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, सी ए बी डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका परसर्ग किसे कहा जाता है? उपसर्ग को, कारक चिन्हों को, प्रत्यय को या फिर वाक्य के अंगों को। तो इसमें आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कारक चिन्हों को परसर्ग कहा जाता है। परसर्ग का मतलब ही होता है जो अक्षर होते हैं वो किसी शब्द के बाद आते हैं और किसी की विशेषता बताते हैं, उसे आपका परसर्ग कहा जाता है। जैसे कि आपका इसमें आ जाता है का, के, रे, ने, ये सभी जो है आपके परसर्ग चिन्ह हैं, इसे ही आपका कारक चिन्ह कहा जाता है। तो ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन इसमें हिंदी व्यंजन ध्वनियों में चार अंतस्थ व्यंजन कौन से हैं? श, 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 ह, अंग, न, न, म या फिर य, र, ल, व या फिर श, त्र, ज्ञ, श्र। तो जो आपके अंतस्थ व्यंजन हो जाएंगे वो आपके हो जाएंगे य, र, ल, व, और जो आपके श, श, श है ये आपके ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, ये आपका आ जाता है छ, त्र, ज्ञ, श्र, ये आपके संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आते हैं।
और ये आपके नासिक्य ध्वनियों के अंतर्गत आते हैं। तो ये तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। जो अंतस्थ व्यंजन होते हैं ये य र ल व होते हैं, जिसमें आपके दांत होंठ आपस में परस्पर एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते हैं। तो ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका अर्थ का विलोम शब्द क्या है? पूर्व, अंत, इति या अनंत। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इति। अर्थ का विलोम अर्थ हो जाएगा आपका इति। नेक्स्ट है आपका बच्चों को भाषा सिखाने में निम्नांकित समूह में से किस समूह का सर्वाधिक महत्व है? सही उच्चारण, भाषा व्याकरण की गलतियां व उपयोगी भाषा को, स्वतंत्र अभिव्यक्ति भाषा सीखने को प्रोत्साहित करना व शुद्ध भाषा को, स्वतंत्र अभिव्यक्ति भाषा सीखने को प्रोत्साहित करना व उपयोगी भाषा को, या फिर सही उच्चारण, शुद्ध भाषा व भाषा व्याकरण की गलतियों को। इसमें से आपको बताना है कि सर्वाधिक महत्व क्या है बच्चों को भाषा सिखाने के लिए। इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा सही उच्चारण, शुद्ध भाषा व भाषा व्याकरण की गलतियों को का सबसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना गया है, जो कि आपके बच्चों को भाषा सिखाने में सबसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण माना गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका अनेक शब्द का बहुवचन अनेक ही होता है क्योंकि यह एक विकारी शब्द है, उपसर्ग युक्त शब्द है, अकारांत है या फिर अविकारी शब्द है। इस क्वेश्चन को जो है विलोपित किया गया था, तो इसे स्किप करते हुए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका राम ने कहा गाड़ी पलट गई। इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं, सरल वाक्य है, द्वित्व वाक्य है, संयुक्त वाक्य है या फिर मिश्र वाक्य है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा राम ने कहा गाड़ी पलट गई है, यह आपके मिश्र वाक्य के अंतर्गत आएंगी। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, जिसमें एक सरल वाक्य के साथ आपका एक उपवाक्य भी इसमें शामिल होता है, तो उसे ही आपका मिश्र वाक्य कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, रमेश जीवन भर दुख भोगता रहा, इस वाक्य में जीवन भर शब्द क्या है? परिमाणवाचक विशेषण, क्रिया विशेषण, गुणवाचक विशेषण या फिर विशेष्य विशेषण। इसका आपका सही आंसर हो जाएगा विशेष्य विशेषण। इसमें जो विशेषण होता है उसके जो पहले आए वो आपका विशेष्य विशेषण कहलाता है। जो आपका जीवन भर शब्द हो जाएगा वो आपके विशेष्य विशेषण के अंतर्गत आएगा, जिसमें जो आपके विशेषण के पहले आता है उसे आपका विशेष्य विशेषण कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका स्कूल आने से पहले प्रत्येक बच्चा जानकार होता है बोलने और लिखने का, सुनने और बोलने का, पढ़ने और लिखने का या फिर बोलने और पढ़ने का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सुनने और बोलने का। जो बच्चा होता है वो सुनना और बोलना बहुत ही अच्छे तरीके से जानता है स्कूल आने से पहले से ही। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। जो जो आपके हिंदी का पेपर होगा वो आपके cgtet में थर्टी नंबर के पूछे जाएंगे और जो आपका शिक्षक भर्ती होगा उसमें आपके ट्वेंटी फाइव मार्क्स के पूछे जाएंगे। इसमें आपके पेडागॉजी और आपके ग्रामर से मिले जुले क्वेश्चंस होंगे। ग्रामर से आपके ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको इन दोनों को मिलाकर ही पढ़ना होता है। तो, तो आप देख सकते हैं कि आपके एग्जाम में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट है आपका दिए गए शब्दों में समानार्थक नहीं है, सरोवर, तालाब, पुष्कर या फिर नद्य। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नद्य। जो समानार्थक नहीं है वो आपका हो जाएगा नद्य। अब नेक्स्ट आप इसमें देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 51, आकलन प्रक्रिया में अवलोकन तभी सार्थक है जब शिक्षक बच्चों का औपचारिक अनियमित पूर्वाग्रह से दूर व रिकॉर्डेड अवलोकन करता है, शिक्षक बच्चों का अनौपचारिक नियमित पूर्वाग्रह से दूर व रिकॉर्डेड अवलोकन करता है, या फिर शिक्षक बच्चों का अनौपचारिक नियमित पूर्वग्रसित व रिकॉर्ड न रखते हुए अवलोकन करता हो, या फिर शिक्षक बच्चों का औपचारिक अनियमित पूर्वाग्रसित व रिकॉर्ड न रखते हुए अवलोकन करता हो। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। जो शिक्षक होते हैं वो बच्चों का अनौपचारिक नियमित व पूर्वाग्रह से दूर व रिकॉर्डेड अवलोकन करता है, वो आपके आकलन प्रक्रिया में सबसे ज़्यादा सार्थक होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका मैं सुबह घूमने जाता हूँ, ये आपका कौन सा वाक्य, इच्छा अर्थक वाक्य, आज्ञा अर्थक वाक्य, विधान अर्थक वाक्य या फिर संकेत अर्थक वाक्य। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विधान अर्थक वाक्य। जो इस विधान अर्थक वाक्य होते हैं इसमें आपके ऐसे जो वाक्य होते हैं जिसमें किसी भी काम के होने का बोध होता है उसे आपका विधान अर्थक वाक्य कहा जाता है। जैसे कि मैं सुबह घूमने जाता हूँ, इसमें किसी कार्य के होने का बोध हो रहा है, तो ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें किसी भी प्रकार की इच्छा नहीं होती, ना ही ये आज्ञा अर्थक वाक्य, ना ही संकेत अर्थक, तो ये तीनों गलत हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका बच्चे भाषा सीख लेते हैं केवल बच्चों की सहज प्रवृत्ति और कुदरती जादू से, कुदरती जादू और लंबे परिश्रम दोनों के थोड़े थोड़े योग से, या फिर भाषा सीखने हेतु केवल लंबे परिश्रम से, या फिर कुछ कहा नहीं जा सकता। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा जो कुदरती जादू और लंबे परिश्रम दोनों के थोड़े थोड़े योग से बच्चे भाषा सीख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है अब आपका क्वेश्चन नंबर 54, विद्यार्थियों हेतु पढ़ना सीखने के लिए सबसे उपयुक्त होता है सामान्यतः पढ़कर उनका उसे समझ पाना, धारा प्रवाह पढ़ना पर उनको वह समझ में ना आना, मंद गति से पढ़ना लेकिन उसको न समझ पाना, या फिर सही उच्चारण व शुद्ध वाक्य पर ही ध्यान देना लेकिन समझ ना पाना। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सामान्यतः पढ़कर उनका उसे समझ पाना विद्यार्थियों हेतु पढ़ना सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 55, भाषा के संदर्भ में आकलन का उद्देश्य होता है।
ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं, बच्चों में भाषा की समझ, विभिन्न संदर्भों में उपयोग की क्षमता, उसकी सौंदर्यात्मक पहलू व ज्ञान व प्रदर्शन क्षमता की जांच हो, बच्चों को केवल पढ़ने लिखने के कौशल व व्याकरण की जांच हो, बच्चों की शब्द संपदा व व्याकरण ज्ञान की जांच हो, या फिर बच्चों की शब्द संपदा, व्याकरण ज्ञान व पढ़ने लिखने के कौशल की जांच हो। तो जो भाषा के संदर्भ में आकलन का उद्देश्य होता है वो सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट कौन सा होगा, ये आपको बताना है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बच्चों की शब्द संपदा, व्याकरण ज्ञान व पढ़ने लिखने की कौशल की जांच हो। तो ये ऑप्शन आपका इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अब नेक्स्ट है आपका, गरीब के घर में गुणवान का उत्पन्न होना के लिए उपयुक्त विकल्प होगा। गुदड़ी का लाल, छप्पर फाड़ देना, घी के दिए जलाना या फिर दिन दुना रात चौगुना। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गुदड़ी का लाल। गुदड़ी का लाल गरीब के घर में गुणवान का उत्पन्न होना, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर ए आपका गुदड़ी का लाल हो जाएगा। और जो छप्पर फाड़ देना ये आपका हो जाएगा बिना मेहनत के अधिक धन पाना। और घी के दिए जलाना इसका अर्थ होता है अप्रत्याशित लाभ पर प्रसन्नता। और दिन दूना रात चौगुना का अर्थ होता है तेजी, इसका अर्थ होता है तेजी से तरक्की करना। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका अंगूठा दिखाना मुहावरा का अर्थ क्या है? धोखा देना, काम ना करना, झूठ बोलना या अंगूठा को दिखाना। इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो अंगूठा दिखाना है उसका अर्थ हो जाएगा धोखा देना। धोखा देना इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट है आपका लास्ट के दो से तीन क्वेश्चन ही बचे हुए हैं। बच्चों के मूल्यांकन के लिए जो गतिविधियां चुनी जाए वो क्या होती हैं? कक्षा में की जाने वाली गतिविधियों से अलग हो लेकिन स्तर व किस्म कक्षानुसार हो, कक्षा में की जाने वाली गतिविधियों की हो पर उसका स्तर व किस्म कक्षानुसार ना हो, कक्षा में की जाने वाली गतिविधियां से अलग हो तथा उसका स्तर किस्म व किस्म कक्षानुसार ना हो, या फिर कक्षा में की जाने वाली गतिविधियां ही हो लेकिन साथ ही साथ वे कक्षानुसार स्तर व किस्म के भी हों। तो बच्चों के मूल्यांकन के लिए जो गतिविधियां चुनी जाती हैं वो आपकी हो जाएंगी ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, जो कक्षा में की जाने वाली गतिविधियां ही हों साथ ही वे कक्षानुसार स्तर व किस्म के भी हों। तो ये आपके जो मूल्यांकन के लिए गतिविधियां चुनी जाएं वो आपकी ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएंगी। अब नेक्स्ट है आपका, जिसे तुरंत उचित उत्तर सूझ जाए वो उसे क्या कहते हैं? मेधावी, प्रत्युत्पन्नमति, कुशाग्र बुद्धि या जिज्ञासु। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रत्युत्पन्नमति, इसमें बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जिसे तुरंत उचित उत्तर सूझ जाए तो इसे आपका प्रत्युत्पन्नमति कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। अब आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन आप इसमें देख सकते हैं, कवि सम्मेलन में कविता पाठ करेंगे और साथ ही वहाँ की ऐतिहासिक इमारतों को भी देखेंगे। इस कथन में लोकोक्ति क्या है? जिन ढूंढा तीन पाइया, आम के आम गुठली के दाम, एक पंथ दो काज या होनहार बिरवान के। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक पंथ दो काज। एक काम से दो काम को पूरा करना ही आपका इसका अर्थ हो जाएगा एक पंथ दो काज।
और इसमें जो जिन ढूंढा तीन पाइया है उसका अर्थ हो जाएगा जितना कठिन परिश्रम होगा उतना अधिक लाभ होगा। और आम के आम गुठली के दाम का अर्थ होगा दोहरा लाभ। और होनहार बिरवान का अर्थ होता है होनहार बच्चे का गुण बचपन से ही दिखाई देने लगता है। तो ये ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, एक पंथ दो काज। तो दोस्तों आज की इस क्लास में हमने hindi के टोटल थर्टी एमसीक्यू सॉल्व किए जो कि आपके 2017 में पूछे गए क्वेश्चंस थे, जो कि आपके प्राइमरी लेवल के क्वेश्चन थे, पेपर वन के जो क्वेश्चन थे। तो आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ये कमेंट में ज़रूर बताएंगे और क्लास आपको कैसी लगी ये भी आप ज़रूर बताएंगे। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and take care.